नमस्कार दोस्तों, आपको पता है टोकियो ओलंपिक्स के अंदर जो रेस्लिंग है वो आपका जारी है और काफी जादा आशा है कि भारत को कुछ मेडल्स रेस्लिंग से भी आएंगे अल्रेडी आपको पता है कि जो रवी कुमार धाया है उन्होंने सिल्वर मेडल पक्का कर लिया है शाम को मैच होगा तो देखाएंगे कि क्या गोल्ड हम जीत पाते हैं कि नहीं लेकिन यहाँ पर एक काफी बड़ा अब भी दो ब्रॉंज मेडल दिये जाते हैं जिस तरह से बॉक्सिंग में दो ब्रॉंज होता है लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंट होता है इसके अंदर रेपर चार्ज राउंड होता है और इसी को मैं आपको बतानी की कोशिश करूँगा कि अभी भी चांस है कि विनेश पोगाट वो रेपर चार्ज राउंड में जाकर ब्रॉंज मेडल भारत के लिए जीत सकती हैं तो इसके बारे में डीटेल से समझते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं अगर आप स्टरी आईको को सपोर्ट करना चाहते हैं तो सिंप्ली जॉइन का बटन क्लिक करना है आपको औ आपका ब्रॉंज पक्का हो जाता है तो तो बॉक्सिंग के अंदर रेसिंग के अंदर गोल्ड सिलवर और दो ब्रॉंज दिये जाते हैं यहां पर आप देख सकते हो यह में 2016 का आपको जो आंकड़ा है जिसमें हमारे भारत की साक्षी मलिक को ब्रॉंज मेडल जीता था तो साक्षी मलिक रियो ओलम्पिक्स के 2016 में तीनों ने यहाँ पर ब्रॉंज दीता है और यह सभी रेपर चार्ज के माध्यम से किया गया है तो यहाँ पर रेपर चार्ज का मतलब क्या होता है देखिए अगर आप इसका literal meaning देखेंगे तो यह French term है रेपरचर इसको कहते हैं इसका मतलब होता है rescue करना अब rescue अगर आप देखोगे तो यह सिर्फ ऐसा नहीं कि wrestling में ही होता है यह आपको बाकी भी कई सारे sports में जैसे baseball softball, beach volleyball, cycling और भी कई सारे sports में आपको देखने को मिलेगा इसका basic अर्थ यह होता है to give a second chance to an individual to fight for a third spot कहने का मतलब कि अगर आप अपने starting में ही अपना match हार जाते हो और जिस opponent से आप हारे हो और वो opponent आपका final में चला जाता है तो आप एक प्रकार से यहाँ पर जीवित हो जाओगे rescue हो जाओगे और आपको अचार गए तो आप तो eliminate हो जाने चाहिए तो basically अगर आप देखो कि wrestling के अंदर total 16 wrestler होते हैं मतलब कि suppose मैं कहता हूँ यह 53 kg का round है जैसे विनेश फोगार जो है वो 53 kg के category में यहाँ पर fight करती हैं तो इसके अंदर अगर आप देखे तो total 16 आपको wrestler देखने को मिलेंगे हर category में 16 wrestler होते हैं और इसको दो part में divide कर दिया जाता है एक part में 8 wrestler होते हैं और नीचे के आप 8 देख सकते हो यह बाकी 8 हैं अब दोनों की तरफ से क्या होता है कि final में जो है इधर से एक player final में जाएगा इस वाले यह वाले नीचे half में और जो top 8 वाले हैं यहाँ पर इसमें से एक final में जाएगा और दोनों में आपस में आपर final होगा लेकिन यहाँ पर अब आपको देखना है कि suppose मैं कहता हूँ कि आपकी fight सुरुआत में ही एक ऐसे player से हो गई जो कि बहुत जादा strong था तो कहने का मतलब है यह तो lucky draw जैसा होता है कि यहाँ पर आपको किसके साथ fight करना है तो दोनों को at least किसी ना किसी को एक साथ fight करना पड़ेगा तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर हो सकता है कि आप unlucky रहो आपको सबसे strong opponent शुरुआत में ही मिल जाए और आप वहाँ से बाहार हो जाओ और क्योंकि वो आपका opponent बहुत जादा strong था और वो final में यहाँ पर पहुंच जाता है इसलिए आपको मौका दिया जाता है कि आप bronze medal के लिए जीत सकें तो चलिए इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते है कि यह पुरा work कैसे करता है मैं आपको आराम से बताता हूँ देखिए यह तो आपको समझ में आ गया कि total 16 players होते हैं इसके अंदर तो जो पहला round होता है इसको हम कहते है pre quarter final pre quarter basically कहा जाता है round of 16 भी आप इसको कह सकते है 1 by 8 elimination भी इसको कहा जाता है ठीक है और इसके अंदर आप देख सकते हो जितने 16 के 16 players हैं वो यहाँ पर fight करते हैं एक दूसरे के साथ तो चलो example लेकर देखते हैं top half में अगर आप देखो यहाँ पर यह वाला में तीसरा जीत गया था तो first और third के बीच में आप पर fight होगा और इसमें से again पहला जो है वो आपका semi final में चला गया फिर यहाँ पर semi final से उसने हरा दिया और यह चला गया final के अंदर कहने का मतलब यह है कि यह जो पहला वाला है first person है यह जो final में चला गया है वो जिस जिस के साथ उसने fight किया था वो यहाँ पर rescue हो जाएंगे वो एक प्रकार से जीवित हो जाएंगे और यहाँ पर उनको दूसरा मौका दिया जाएगा कि वो bronze medal जीत सकें अब यह work कैसे करेगा देखो यहाँ पर सबसे पहले first वाले से किस ने हा रहा था यह दूसरे number वाले हा रहा था फिर second match में यहाँ पर first वाले से किस ने हा रहा था यह तीसरे वाले ने हा रहा था तो सबसे पहले क्या होगा second और third इन दोनों के बीच में यहाँ पर fight होगी ठीक है और इसमें से जो जीतेगा सपोज मैं कहता हूँ इन दोनों में से सकेंड वाला जीत गया अब ये सकेंड वाले की fight होगी फिफ्ट वाले के साथ क्योंकि यहाँ पर फिफ्ट वाला पहले वाले से हारा था तो फिफ्ट और सकेंड में जो भी जीतेगा वो यहाँ पर bronze medal ले जाएगा और इसमें इसी प्रकार से नीचे भी आपको देखने को मिलेगा जैसे कि आप देख पा रहे हो 16 वाला जो person है वो लगातार जीते जा रहा है तो 16 वाले से जिसने भी हारा था वो यहाँ पर जीवित हो जाता है तो यहाँ पर 15 और 13 के बीच में fight होगी और सपो हम बात करें तो 2008 में सबसे पहली बार बीजिंग वाला जो olympics वा था वहाँ पर इसको introduce किया गया था तो सबसे पहली बार वहाँ पर होता है अब मैं आता हूँ कि विनेश फोगाट के case में क्या हुआ है और आगे क्या हो सकता है अभी इसी साल आप याद रखेगा कि world number one उ जैसे मैंने बताया था जो पहला राउंड है इसको pre quarter कहते हैं और इसको 1 by 8 elimination भी आप कह सकते हैं और आप इसमें total देखिए कितने players हैं total 16 players आपको देखने को मिलेंगे और 16 players है मतलब 8 matches conduct होने हैं और विनेश फोगाट का आप देखिए ये वाला match था जहाँ पर विनेश फो फोगाट की जो टकर है वो बेलरुस की player से होती है और यहाँ पर एक काफी बड़ा disappointment होता है ये अगर आप देखोगे तो ये win by fall से बेलरुस की player जीच जाती है और काफी heavy रही थी है अगर आपने match देखा होगा तो विनेश फोगाट ने वो performance नहीं दिया था अपना जो world class क performance होता है वो यहाँ पर नहीं दे पाई और win by fall कल ही मैंने इसके उपर video बनाया था win by fall क्या होता है वो आप चाहो तो check कर लेना देख लेना मिल जाएगा आपको कल ही मैंने इसके उपर video बनाया था win by fall क्योंकि कल जो हमारे दया है कुमार दया वो win by fall से ही जीते थे तो का quarter final है अब next match होगा semi final जहां पर ये जो Belarus की player है वो participate करेंगी अब suppose semi final में ये Belarus की player जीच जाती है और चली जाती है final के अंदर तो जब वो final में जाएंगी तो automatically जो विनेज फोगाट है वो active हो जाएंगी मतलब वो जीवित हो जाएंगी तो सबसे पहले match क्या होगा जो फोगाट है और यहाँ पर एक और player है जो पिछले वाले round में Belarus की player ने यहाँ पर एक और player को हराया था AB Anna तो AB Anna और विनेज फोगाट का यहाँ पर match होगा और फिर विनेज फोगाट का एक और match होगा जो की semi final में जिसने हारा था Belarus की player के साथ और यहाँ पर अगर Vinesh Pogart जीत जाती है तब उनको bronze medal मिल सकता है तो सबसे पहले तो हमें यह देखना है कि यह जो Belarus की player है वो final तक पहुँचे वो final पहुँचने के बाद फिर Vinesh Pogart को एक chance मिल सकता है इसके बारे में I hope कि आपको समझ में आ गया होगा जाने से पहले एक बहुत interesting question क्या आपको पता है कि एक particular year में जब Olympic Games conduct हुआ था Summer Olympics वहाँ पर एक massacre हुआ था जिसको कहा जाता है Munich Massacre इसमें जो Palestinian terrorists हैं उन्होंने जो 11 Israeli athletes हैं उनको मार गिराया था और एक German की भी मिर्ती हुई थी तो 12 लोग यहाँ पर मारे गए थे उस Olympics के अंदर और इसके उपर एक बड़ी movie भी बनी भी है I'm sure कई लोग देखे भी होंगे तो ये कौन से year में हुआ था ये वाला Olympics game जिसको Munich Massacre के नाम से भी जाना जाता है इसका जो right answer है आपको पता ही है मेरे Instagram पर तो आपको मिलेगा ही वहाँ पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं Telegram से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर मैं कई सारे MCQs यहाँ पर डालता रहता हूँ Stories के form में आप जाकर play कर सकते हो बाकि अगर आपको इसका PDF चीए तो Telegram पर आईए अलग-लग social media पर भी आपको उसे जोड़ सकते हैं और जैसे मैंने बताया कि अगर आप Study IQ को support करना चाहते हैं तो simply you have to click the join button वहाँ पर आप हमें support कर पाएंगे आप हमारे app को भी download कर सकते हैं I hope कि वीडियो आपको पसंद आए होगा मिलतों आप से नेक्स तैम तिल दन Thank you very much, see you soon